नमस्कार, डायरेक्ट किचन से में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं अनीता। नवरात्रि की आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। आज आज हम उपवास में खाए जाने वाले लड्डू बनाएंगे। इसे हम मूंगफली और सिंघाड़े के आटे से बनाएंगे, जो बहुत ही टेस्टी होती है। तो आइए चलते हैं इसकी रेसिपी की ओर। आज हम व्रत के लिए सिंघाड़े के आटा और मूंगफली से लड्डू बनाएंगे। ये बहुत ही टेस्टी होते हैं। तो आइए चलते हैं इसकी रेसिपी की ओर। मैंने यहाँ पर तीन चौथाई कप रोस्टेड मूंगफली लिया है। इसे आप पहले तवा या कढ़ाई में सूखा ही भून लें और इसके छिलके को उतार लें। मूंगफली को हमें मिक्सर जार में डालकर इसका महीन पाउडर बना लेना है। इसका ढक्कन बंद करके अब हम इसे पीस लेते हैं। इसकी पाउडर बन चुकी है। इधर गैस पर मैंने तवा चढ़ा दिया है। अब हम इसमें तीन टेबलस्पून घी डालेंगे। जब घी अच्छे से मेल्ट हो जाए तब हम इसमें तीन चौथाई कप सिंघाड़े का आटा डालेंगे। उसके बाद इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। इसे डालकर लगातार चलाते हुए खुशबू आने तक भून लें। गैस की फ्लेम को आप मीडियम पर रखें। हमें इसका कलर चेंज होने तक भून लेना है। आटा जब सूखा लगे तब आप इसमें एक चम्मच और घी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पर नहीं डाला है। रेशियो हमारा बिल्कुल परफेक्ट है। इसे आप लगातार चलाते रहें और ध्यान रखें कि गैस मीडियम फ्लेम पर ही हो। इसे हमें अच्छे से भून लेना है। आटा को भूनते हुए हमें तीन से चार मिनट का समय लगा है। ये अच्छे से भुन चुकी है, अच्छी खुशबू भी आ रही है। इसका कलर अब धीरे-धीरे चेंज होने लगा है। ये देखिए, ये डार्क ब्राउन होने लगे हैं। अब हम इसमें पीसा हुआ मूंगफली को डाल देंगे। इसमें आप ज़्यादा घी ऐड ना करें क्योंकि मूंगफली में भी ऑयल होता है। अब हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। बिल्कुल अच्छे से मिक्स करें, ध्यान रहे इसमें कोई भी लम्स ना हो। अब इसे भी हम लगातार चलाते हुए दो मिनट तक भून लेंगे।
दो मिनट हो चुके हैं, ये अच्छे से भुन चुकी है। हमने मूंगफली को पहले भी रोस्टेड किया है। अब हम इसमें आधा कप डेसिकेटेड नारियल डालेंगे, जिसे हम नारियल का बुरादा भी कहते हैं। इसे हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप चारों ओर से अच्छे से मिक्स कर लें। अब इसे भी हम लगातार चलाते हुए दो मिनट तक भून लेंगे। गैस की फ्लेम को अब आप धीमी कर दें और इसे अच्छे से मिक्स होने तक भून लें। अब ये अच्छे से भून चुका है। अब हम गैस बंद कर देते हैं। अब हम इसे एक प्याले में निकाल कर ठंडा कर लेते हैं। इसे हमें ज़्यादा ठंडा नहीं करना है। आटा हमारा ठंडा हो चुका है। अब हम इसमें हाफ कप पाउडर शुगर डालेंगे। यहाँ पर मैंने शुगर के साथ ही दो इलायची को पीस लिया था। अब हमें इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। ध्यान रहे कि हमारा मिक्सचर ज़्यादा ठंडा ना हो, हल्का गर्म ही रहे, तभी हमें शुगर को इसमें डालकर अच्छे से मिला लेना है। आटा अगर सूखा लगे तो इसमें हम आधा छोटी चम्मच घी डाल सकते हैं, लेकिन मुझे यहाँ पे घी डालने की कोई आवश्यकता नहीं है। अगर आपका मिक्सचर सूखा है तब आप इसमें आधी छोटी चम्मच घी डाल सकते हैं। ये परफेक्ट मिक्सचर तैयार है। अब हम लड्डू बनाना स्टार्ट करते हैं। थोड़ा सा मिक्सचर लेकर हाथों में लड्डू का आकार दें। आप इसे रोल कर कर लड्डू का शेप दे दें। आप चाहें तो छोटी या बड़ी साइज की लड्डू अपने मनपसंद की बना सकते हैं। इसे इस प्रकार रोल करें। उसके बाद मैंने यहाँ दो चम्मच डेसिकेटेड नारियल लिया है। हम इसमें लड्डू को लपेट देंगे, जिससे इसका लुक और भी बढ़िया आएगा और खाने में भी ये बहुत ही टेस्टी लगेगी। एक और लड्डू मैं बनाकर दिखाती हूँ। आप थोड़ा सा मिक्सचर लें और लड्डू का आकार दें। लड्डू बन चुकी है। इसे अच्छे से रोल कर दें। ये देखिए, अब हम इसे नारियल के बुरादे में कोट कर लेते हैं।
इसी प्रकार हम सारे लड्डू बना लेते हैं। ये देखिए, व्रत के लिए shinghare ke aata और mungfali ke laddu बनकर बिल्कुल रेडी हैं। इसे आप बनाकर स्टोर करके रखें और नौ दिन तक खाइए। ये हेल्दी भी है और आपको एनर्जी भी मिलेगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो please like, share and subscribe करना ना भूलें। Thanks for watching.